Welcome to earth plant nursery. Earth plant nursery में सभी किसान भाइयों का स्वागत। आज डेट है 27 सितंबर 2022 और आज की डेट में इस वीडियो में आपको बताएंगे कि एप्पल बेर का फार्मिंग तो आप करते हो तो उनमें काफ़ी ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरी होता है जब फ्लावरिंग होता है। तो फ्लावरिंग स्टेज जब रहता है तो इसमें आपको ट्रीटमेंट ज़रूरी होता है, क्योंकि फ्लावरिंग से फ्रूट में कन्वर्ट होगा तब जाके जो है आपके इनमें से जो है अर्निंग कर पाएंगे, ज़्यादा मुनाफा उठा पाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट पकड़ाने के लिए आपको क्या क्या इस्तेमाल में लेना है पूरा इस वीडियो में आपको बताएंगे, तो शुरू से एंड तक देखिए। और साथ ही साथ हम बताएंगे कि इसका जो है कैसे उपयोग करना है, कैसा खाद देना है, कौन सा दवाई देना है। तो शुरू में देखिए आपको पहले बात बता देती, ये जो अभी आपको फ्लावरिंग स्टेज जो है, काफ़ी सारे किसानों का कॉल आते हैं कि ये कैसे सॉल्व किया जाए, फ्लावरिंग ड्रॉप कैसे हो रहा है। तो फ्लावरिंग ड्रॉप जो हो रहा है आपको शुरू में बता देता हूँ। देखिए अगर आपको प्लांट में हंड्रेड फ्रूट आता है, फ्लावर आता है, तो उनमें से लगभग मान के चलो जो है ट्वेंटी फ्लावर ऐसे ही गिरेगा। अगर जितना ट्रीटमेंट आप कर लेंगे, जितना भी ट्रीटमेंट आप कर लेते हो, तो उनमें से जो है ट्वेंटी फ्लावर आपको गिरेगा ही गिरेगा, हंड्रेड परसेंट जो है उसमें यह है। अभी बात करते हैं कि आपका जो बाकी 80 परसेंट रह रहा है उसके ऊपर आपको ट्रीटमेंट करना है एंड उसके ऊपर आपको अच्छे से दवा जो है उसके ऊपर प्रयोग करना है ताकि वो फ्लावर गिरे ना एंड वो फ्लावर ना गिरा के उनमें से जो है ज़्यादा से ज़्यादा करके फ्रूट में कन्वर्ट करना है एंड फ्रूट में कन्वर्ट करके उसे अच्छे से साइज़ देना है और आगे जाके आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उससे लेना है। तो देखिए शुरू में आपको बता देते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या क्या आता है। देखिए फार्मिंग तो आप कर लेते हो, फ्लावर ड्रॉप हो रहा है ये भी आपको मालूम है, पर किस कारण ड्रॉप हो रहा है, किस लिए ड्रॉप हो रहा है, ये जानना सबसे ज़रूरी होता है। जब तक हम ये नहीं जानेंगे कि हमें फ्लावर ड्रॉप किस लिए हो रहा है तो तब तक हम इसके ऊपर ट्रीटमेंट नहीं कर पाएंगे। तो देखिए फ्लावर ड्रॉप की जब बात आते हैं तो इसमें जो है लगभग दो तीन कारणों से इसमें फ्लावर झड़ जाता है, फूल झड़ जाता है। पहला बात है, अगर फॉलो करके देखिएगा कि आपका प्लांट में छोटी छोटी चिट्टी है, जो चिट्टी की वजह से जो है इसमें आपको फ्लावर को काट देता है, फ्लावर के ऊपर जाके बैठता है। और साथ ही साथ दूसरी कारण जो है इसके ऊपर मक्खी लग जाता है, जो सफ़ेद मक्खी, काली मक्खी और भी तरह तरह की मक्खी का प्रजाति है, वो मक्खी आके आपको फूल के ऊपर बैठता है और जिसके चलते क्या होता है काफ़ी सारे फूल फूल जो है इसमें से झड़ जाता है। हालांकि मक्खी बैठने से आपको जो इसमें काफ़ी सारे सॉल्यूशन भी होता है और साथ ही साथ आपको बता देता हूँ इसमें जो है मक्खी बैठने से आपको पॉलिनेशन एक अच्छे से पॉलिनेजर होता है, पॉलिनेशन हो जाता है, वो बात छोड़ देते हैं, पर काफ़ी सारे मक्खी होता है जिसके चलते जो है आपको फ्लावर का नुकसान पहुंचाते हैं। और साथ ही साथ जो इसमें और एक प्रॉब्लम होता है, पाउडर मक्खी बोला जाता है, जो खाली आंखों से दिखता नहीं है, बहुत छोटी छोटी होता है, वो उसमें प्रॉब्लम करता है। तो आपको इसके और ट्रीटमेंट कैसे लेना है। और एक प्रॉब्लम जो आपको सामने सबसे ज़्यादा फेस करना पड़ेगा वो है फंगस का प्रॉब्लम। देखिए शुरू से ही आपको बता देते हैं, फंगस का आपको सबसे पहले ट्रीटमेंट लेना है। फंगस को ट्रीटमेंट लेने के लिए क्या करना है, फंगीसाइड डालना है। फंगीसाइड आपको एमिस्टर डालना है और साथ में आपको डालना है साफ ग्रुप का साफ सफिलाइजर या स्प्रेंड कोई भी आप दवा इसमें आप डाल सकते हो। दूसरी बात है कि आपके इसमें जो मक्खी लग रहे हैं, मक्खी के लिए क्या इस्तेमाल किया जाए। देखिए मक्खी के लिए आपको जो है एक के इस्तेमाल में ले सकते हो, आपको जो है एक्ट थर्टी फाइव एक्ट वन सेवेंटी फाइव अब इसमें इस्तेमाल में ले सकते हो। आ, साथ ही साथ जो है इसमें टैगराइट इस्तेमाल में ले सकते हो। तो अगर आप इसे प्रयोग कीजिएगा तो आपका जो है मक्खी इसमें से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तीसरी बात है आपका जो पाउडर मक्खी लगता है वो नॉर्मल दवाई से नहीं जाता है, उसके लिए आपको चाहिए क्या होता है थीटा। तो थीटा की अगर आप प्रयोग कीजिएगा तो इनमें से आपको हंड्रेड परसेंट पाउडर मक्खी मुक्त आपको प्लांट बन जाएगा एंड काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी करेगा, का प्लांट का पूरा ये चेंज हो जाएगा। और साथ ही साथ इसमें जो है नॉर्मली जो चिट्टी वगैरह होता है उसको ख़त्म करने के लिए कोई भी इंसेक्टिसाइड आपको इस्तेमाल करना है। और इसमें पूरा क्लियर बता देता हूँ, जो भी आप स्प्रे करते हो ना कड़ी धूप में नहीं करना है आपको, शाम से पहले अगर करते करते शाम हो जाए तो भी ठीक, पर धूप में बिल्कुल मत कीजिएगा, आपको शाम से पहले पहले करना है। तो ऐसा कीजिएगा तो आशा करता हूँ आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर से फ्रूट में कन्वर्ट होगा, इसमें आप ज़्यादा मुनाफा कमा पाएंगे। तो आज का वीडियो इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ ऐसा वीडियो देखना आपको पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को इतना टाइम देके देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।